तो दोस्तों, आप में से सभी लोग कभी ना कभी Online Form ज़रूर फिलअप किए होंगे या करने की ज़रूरत अब आप सभी को पड़ने वाली है। तो Online Form फिलअप करते समय पासपोर्ट साइज photo आपसे मांगा जाता है। अब पासपोर्ट साइज photo तो आपके पास रहता है, लेकिन उसमें कुछ रिक्वायर रहता है photo में, जैसे कि photo का साइज़ 20 kb होना चाहिए। कभी-कभी मेंशन ये भी करना होता है कि photo में आपका नाम और डेट मेंशन रहना चाहिए। तो इन तमाम जो रिक्वायर है photo का, वो कैसे हम क्रिएट करेंगे, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। तो यदि आप Online Form फिलअप करते हैं और उसमें photo की ज़रूरत पड़ती है तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए चलते हैं डेस्कटॉप पे। तो आप देख सकते हैं हमारे सामने एडोब फोटोशॉप है और इसी पर हम photo को क्रॉप भी करेंगे, नाम भी मेंशन करेंगे और भी जो कुछ करना होगा हम इसी पर करेंगे। तो पहले से ही हमने एक पासपोर्ट साइज photo ले लिया है। तो सबसे पहले उस फाइल को हम ओपन करते हैं। आप सभी को पता ही होगा, जब कोई भी फाइल ओपन करना होता है तो कंट्रोल ओ आप प्रेस करेंगे तो फाइल ओपन का ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा। आपने जहाँ पर भी फाइल रखा होगा उस फाइल पर यहाँ पर क्लिक करके ओके करेंगे तो वो फाइल आपका आ जाएगा डेस्कटॉप पे। ठीक है, आप देख सकते हैं आप सभी के सामने मेरा एक photo आ गया है। अब मैं इस photo का सबसे पहले क्वालिटी आप सभी को दिखा देता हूं। इस photo का क्वालिटी है 75 kb, आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसका kb कम करेंगे, 75 kb से हम 20 या 25 kb के आसपास में लाएंगे, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट होता है photo का kb कम करना, यानी उसका क्वालिटी कम करना। आप देखेंगे फोटोशॉप में फाइल के बगल में एडिट है और एडिट के बगल में इमेज है। अब इमेज पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक और आपका पाथ यहाँ पर आपका खुल जाएगा। जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इमेज साइज यहाँ पर लिखा हुआ है। इमेज साइज पर एक बार क्लिक करना है। अब इमेज साइज पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो पहले से यहाँ पर हाईलाइटेड है सात सौ छियानवे इंटू दस सौ पंचानवे। तो ऊपर में जो सात सौ छियानवे है उसको कम कर दीजिए, जितना भी आपको kb कम करना है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको नंबर डालना है। हमें 20 से 25 kb के आसपास में इस photo का साइज ले जाना है, तो यहाँ पर हम 250 डाल देते हैं नंबर और कर देते हैं ओके। जैसे ही हमने 250 यहाँ पर डाला तो आप देख सकते हैं photo का साइज छोटा हो गया है। अब इसको करते हैं सेव। सेव करने के लिए क्या करना होगा, तो कंट्रोल शिफ्ट एस आप प्रेस करेंगे तो सेव एज का ऑप्शन खुलेगा। तो डेस्कटॉप पर ही हम न्यू के नाम से इसको सेव कर लेते हैं और JPEG में रहने देना है और कर देना है सेव। सेव करेंगे तो एक और नया पाथ आप सभी के सामने ओपन होगा। यहाँ पर आप ध्यान देना कि यहाँ पर पाँच लिखा हुआ है, ठीक है, पाँच है, हाईएस्ट अगर देखेंगे तो बारह रहेगा। तो ये हाईएस्ट नहीं रहने देना है, पूरा लो कर देना है, ज़ीरो कर देना है पूरा। और ज़ीरो करने के बाद आप कर देंगे ओके। ओके आप जैसे ही करेंगे तो photo आपका सेव हो जाएगा। और देखेंगे photo का जो साइज है अब हो गया है 26.9 kb। पहले photo का साइज था 75.6 kb और अब आप देख सकते हैं photo का साइज है 26.9 kb। तो ये तो हमारा photo का साइज अब हो गया छोटा। अब कभी-कभी क्या होता है दोस्तों कि photo में हमें नाम मेंशन करना रहता है, नाम या डेट। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता देता हूं कि आप नाम कैसे मेंशन करेंगे। आप अपने कीबोर्ड में एम प्रेस करोगे, सिर्फ एम, एम जैसे ही प्रेस करेंगे और उसके बाद एक आइकन आपका बन जाएगा तीर के तरह। अब तीर के तरह बनेगा तो जहां पर आपको नाम डालना है वहां पर सिलेक्शन कर लेना है, ठीक है, नाम या डेट डालना है वहां पर सिलेक्शन आप कर लेंगे और वहां पर ठीक बैठा करके उसके बाद आपको डिलीट प्रेस करना है। जैसे आप डिलीट प्रेस करेंगे तो उस जगह पर खाली हो जाएगा, यानी वाइट हो जाएगा। अब यहाँ पर आप नाम भी डाल सकते हैं या आप यहाँ पर डेट भी डाल सकते हैं। अब नाम या डेट डालने के लिए क्या करना होगा, तो कीबोर्ड में ही आप प्रेस करेंगे टी, सिर्फ टी प्रेस करेंगे। टी प्रेस करने के बाद माउस से एक बार आप क्लिक करोगे कहीं पर, जब क्लिक करेंगे तो ब्लिंक यहाँ पर होने लगेगा। अब यहाँ पर आप डेट भी डाल सकते हैं या नाम भी डाल सकते हैं। तो चलो मैं एक डेट डाल देता हूं, तो पच्चीस दो दो हज़ार इक्कीस में डाल देता हूं, ठीक है। अब आप देखेंगे इसका साइज बहुत बड़ा है, तो साइज कम करने के लिए ऊपर में यहाँ पर दिया हुआ है, आप जितना भी साइज रखना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग साइज रख सकते हैं। साइज कम करने के बाद इसको एडजस्ट भी आप कर सकते हैं, जहाँ पर आपको एडजस्ट करना है एडजस्ट कर सकते हैं। अब देखिए इसका कलर स्काई कलर है। आप अगर चाहते हैं इसका कलर चेंज करना तो पूरा सेलेक्ट करेंगे और कलर का भी ऑप्शन यहाँ पर देगा, आप जो भी कलर रखना चाहते हैं वो कलर यहाँ पर रख सकते हैं। देखिए आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर ब्लैक को सेलेक्ट किया है। अब आप देख सकते हो नंबर यहाँ पर हमारा एडजस्ट हो गया है। अब आपको इंटर प्रेस करना है। इंटर प्रेस करने के बाद फिर से इसको हम सेव करेंगे, तो सेव के लिए फिर से control shift S save as करेंगे। और एक बात यहाँ पर अब ध्यान देना है, जब कंट्रोल शिफ्ट एस आप प्रेस करेंगे सेव एज, तो डेस्कटॉप पर हम सेव करते हैं। अब यहाँ पर देखिएगा फॉर्मेट यहाँ पर फोटोशॉप यहाँ पर दिखा रहा है, तो इस फॉर्मेट को आप चेंज कर दीजिए और फॉर्मेट को आप JPEG में कन्वर्ट कर सकते हैं। JPEG में यहाँ पर एक बार हम क्लिक करेंगे तो हो जाएगा। क्लिक करने के बाद फिर से हमसे पूछेगा कि क्वालिटी क्या रखना है, तो हम क्वालिटी को जीरो ही रखेंगे। जीरो करने के बाद हम ओके कर देंगे तो हमारा photo सेव हो गया। अब आप देख सकते हैं ये photo का साइज पचास के बी है और आप देख सकते हो photo मैं ओपन करके आप सभी को दिखा देता हूँ, photo हमारा बन गया है। ये आप देख सकते हैं photo भी हमारा बन चुका है। kb जिस तरह से मैंने पहले बताया कम करने के लिए, उसी तरह से इसका kb भी आप कम कर सकते हैं। अब देखिए कभी-कभी क्या होता है कि photo आपका डार्क रहता है या ज़्यादा कलरफुल रहता है, आप इसका कलर थोड़ा बहुत चेंज करना चाहते हैं, तो कलर कैसे चेंज करेंगे, तो कीबोर्ड में ही आप प्रेस करेंगे कंट्रोल एम, इस तरह का एक आइकन खुलेगा। अब यहाँ पर तीर के तरह जो निशान दे रहा है, यहाँ पर जो लाइनिंग है, इस लाइनिंग को थोड़ा सा ऊपर आप करेंगे तो देख सकते हैं photo का जो कलर है वो थोड़ा थोड़ा वाइट हो रहा है, और नीचे वाले को थोड़ा सा नीचे ले जाएंगे तो ये डार्क हो रहा है। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं, photo में लाइट भी ला सकते हैं, photo को डार्क भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मेनली जो दो काम होता है वो हमने आपको यहाँ पर बता दिया, photo का साइज कैसे कम होता है और photo में डेट आप कैसे डाल सकते हैं। I hope आप सभी को ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा, जो हमने आपको बताया आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे इसी तरह का वीडियो हम आपके लिए लेकर के आते रहेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।